Hello friends, welcome to the Abhimanyu IAS. तो Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। हम इस सेशन के अंदर current affairs को कवर अप कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, ये सेशन में हम लोग March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के जो current affairs रहते हैं Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से और Mains पॉइंट ऑफ व्यू से, हम उन सभी current affairs को काफ़ी अच्छी तरह से डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन में ये सेशंस के अंदर कवर अप कर रहे हैं। ये सेशन आपका 70 Days के लिए चलेगा, जिसके अंदर हम लोग March 2020 से अप्रैल 2021 तक के सारे current affairs को कवर अप करेंगे। और हमने अभी तक ये सेशंस के अंदर चार लेक्चर्स को कवर अप कर लिया है। आज हमारा फिफ्थ लेक्चर रहेगा जो March 2020 के current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। अभी कुछ स्टूडेंट्स को यहाँ पे डाउट्स हैं कि जो हमारे सेशंस आ रहे हैं क्या वो कॉन्टिन्यूटी में रहेंगे, तो जी बिल्कुल, ये सेशंस कॉन्टिन्यूटी में रखे जाएंगे अप्रैल 2021 तक की न्यूज़ के पे। क्लियर है? तो प्लीज फ्रेंड्स, ये सेशंस को, कोई भी सेशन को मिस मत करना, इसको कॉन्टिन्यूटी से देखना from the very first lecture से, क्योंकि अगर कॉन्टिन्यूटी में आप लोग देखते हो तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आप लोग ये सेशंस के बाद जो current affairs की प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो सारी की सारी दूर होने वाली है। क्लियर है? तो फ्रेंड्स, आज का हम लोग अपना ये सेशन शुरू करते हैं। जैसे कि आप सभी लोग मुझे जानते हो, myself Karan Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए हम लोग अपना सेशन शुरू करते हैं। आज की हमारी सबसे पहली न्यूज रहती है sir, Himalayan ibex a distinct species. Sir ये क्या चीज है और ये क्यों है? अब सबसे पहले तो एक कंसेप्ट याद रखिएगा, एक जो डिस्टिंक्ट स्पीशी आ गई है वो भी हिमालयाज के ऊपर, ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है जनरल स्टडीज 3 के लिए। कंसेप्ट याद रखिएगा सर, जनरल स्टडीज 3 के लिए आपको काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब याद रखना, एक तो वल्नरेबल होता है, अब हमने कंसेप्ट यहाँ पे यूज किया डिस्टिंक्ट स्पीशी, ठीक है ना, क्योंकि कई होता है एंडेंजर्ड स्पीशी जो खत्म होने वाली है, एक होता है वल्नरेबल जो खत्म होने की कगार पर अभी आई नहीं है, डिस्टिंक्ट का मतलब खत्म हो रही है। करेक्ट कंसेप्ट देखिए, कहते हैं a recent study by the scientist of Zoological Survey of India has proved that, इन लोगों ने प्रूव किया, ZSI ने, zoological survey of India ने प्रूव कर दिया सर्वे कर कर भारत के अंदर, has proved that Himalayan ibex is a distinct species from the Siberian ibex. Clear students? ये कंसेप्ट याद रखेगा, ZSI ने सर्वे किया था। ये सेकंड पॉइंट बोलते हैं, the study was found through the National Mission on the Himalayan Studies. The National Mission on Himalayan Studies, ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से।
मैं आप लोगों को स्टूडेंट्स पहले ही बता देता हूं, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है पॉइंट आपके लिए कि ये स्टडी को जो किया national mission on Himalayan studies, concept देखिए, national mission on Himalayan studies is implemented. ये इसको किसने इंप्लीमेंट किया सर? ये इंप्लीमेंट था ministry of environment forest and climate change. Students ये कंसेप्ट को आपने याद रखना है। मैं यहाँ पे इवन पेन का कलर भी चेंज करके आपको बता देता हूँ ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आ रहा है, ministry of environment forest and climate change. Clear है? यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इवन ये वाला पॉइंट आपको प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ओके, थर्ड पॉइंट पे मूव करते हैं। ये बोलते हैं कि study was based on genetic analysis. देखो कोई ना कोई जब स्टडी की जाती है तो उसका आधार बनाया जाता है, बेस बनाया जाता है, तो इसके ऊपर बेस है जेनेटिक्स का। हमने जेनेटिक्स के बेसिस पे ये सर्वे किया, conducted with the inclusion of the sequences available from the across the distribution ranges of Siberian ibex. Clear है? अब ये साइबेरियन इबेक्स क्या है, बस एक मिनट वेट कीजिए, हम लोग जब अपने नेक्स्ट या फिर थर्ड स्लाइड पे चलेंगे ना तो मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाऊंगा कि स-, कि स्टूडेंट्स ये है आपकी साइबेरियन इबेक्स। क्लियर? ये बोलते हैं the study revealed that Siberian ibex was estimated to have diverged from alpine ibex during the Pleistocene epoch. Important sir, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि स्टडी रिवील्ड, जो हमने एक सर्वे किया उसमें क्या खुलासा निकलता है कि जो Siberian ibex was estimated to have diverged from alpine ibex. Clear है? अब स्टूडेंट्स ये कब हुआ? ये हुआ था प्लीस्टोसिन इपॉक, मतलब एक टाइम को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, वो कितना टाइम आएगा, 2.4 मिलियन ईयर्स एगो। क्लियर है? अब आगे चलते हैं, कहते हैं rather than during the Miocene Pliocene boundaries. अब ये भी स्टूडेंट्स आप लोगों को टाइम रिप्रेजेंटेशन दे रहा है, वो कितने 6.6 मिलियन ईयर्स एगो। कोई यहाँ पे समझाने वाली इतना चीज नहीं है, ये सिर्फ एक हमने इसको ईयर्स को यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन दिया है कि ये टाइम में ये चेंजेस आए। क्लियर? चलें आगे नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। यहां पे बोला गया था कि scientist presumes that the mountain system formed by the concept, देखिए स्टूडेंट्स की scientist presume that mountain system formed by the series of climatic oscillations. देखिए क्लाइमेटिक ऑसिलेशंस का मतलब क्या है, जो चेंजेस होते जा रहे हैं, जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे ये चेंज हो रहे हैं, एंड टेम्पोरल टोपोग्राफी, जो ऊपर की इसकी धरती की जो चेंजेस आए टोपोग्राफी के अंदर, मेटामॉर्फोसिस जो चट्टानों के अंदर चेंजेस आए, किसके चेंजेस? एक मिनट कंसेप्ट देखिए, मेटामॉर्फिक रॉक जो होती है ना वो कहां से बनती है स्टूडेंट्स? वो बनती है आपकी सेडिमेंट्री रॉक से या फिर इग्नियस रॉक से। जब इसके अंदर चेंजेस आएंगे ना, सेडिमेंट्री से इग्नियस चेंजेस आएंगे तो हम मेटामॉर्फिज्म बोलते हैं। तो वो कंसेप्ट की यहां पे बात की गई है। क्यों ये कंसेप्ट क्यों लगा दिया? क्योंकि साइंटिस्ट ने प्रिज्यूम किया कि जो माउंटेन सिस्टम जो पहाड़ों के ऊपर है वो फॉर्म किया कब बना, क्योंकि क्लाइमेटिक ऑसिलेशंस हो रहे हैं, कि सीरीज हो रही है कि क्लाइमेट के अंदर सीरीज पर सीरीज चेंजेस आ रहे हैं। Clear? And temporal topographic metamorphosis, clear, have broken up the, किसको तोड़ दिया? Contiguous distribution of the species and accelerated allopatric species. यहां तक कोई डाउट है तो फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। क्लियर है? आगे चले, ओके आगे चलते हैं। यहां पे बोला हुआ है स्टूडेंट्स की साइबेरियन आइबेक्स है क्या चीज? Is a species of wild goat. अब कंसेप्ट आपको देखना होगा कि हमने अभी तक का किसको पढ़ा है, हमने अभी तक का वाइल्ड गॉट के लिए नॉलेज ली है। और ये स्टूडेंट्स है क्या चीज? ये रही आपकी, this is your Siberian ibex, हम इसकी बात कर रहे हैं। और ये चेंजेस कब से आ रहे हैं, इसके इसके ऊपर चेंजेस कब से आए हैं स्टूडेंट्स? इसके ऊपर चेंजेस आ चुके हैं प्लिस्टोसिन इपोक, ये टाइम पीरियड रिप्रेजेंट किया, मतलब लगभग 2.4 मिलियन ईयर्स एगो। क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। कहते इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन, ये कब डिस्ट्रीब्यूट किया गया? In diverse habitats range from cold desert से rocky outcrops, steep terrains, highland flats and mountain ridges to the low mountains and foothills. आपको ये यहां यहां पे इन एरियाज में आपको साइबेरियन इबेक्स जो वाइल्ड गॉट की एक स्पीशी है वहां पे देखने को मिल रही है और यहां पे प्रेजेंट है। आप ये बोल सकते हो कि ये चीज आपको यहां पे प्रेजेंट देखने को मिल रही है। क्लियर है? डाइवर्स हैबिटेट्स मतलब कि कहां कहां पे ये डाइवर्सली फैल रखे हैं, कहां कहां पे। एक तो कोल्ड डेजर्ट में मिली, रॉकी आउटक्रॉप्स में मिली, स्टीप टेराइंस में मिली, हाईलैंड्स पे मिल रही है एंड माउंटेन रिजेस पे मिली आपको, इवन वहां पे लो माउंटेन एंड फुटहिल्स पे। क्लियर है? अब आगे चलें स्टूडेंट्स की मंगोलिया की बात करते हैं। अगर मंगोलिया से लेकर इस its distribution extends toward Altai, Khangai, Gobi Altai, the Hurukh mountain ranges as well as Sayan mountains near Russia. आप ये देख लो स्टूडेंट्स कि ये कहां से कहां तक इसकी एक्सटेंशन चल रही है मंगोलिया से, ठीक है। And scattered population in the small mountains of Trans Altai Gobi.
ये आपको कंसेप्ट याद रखना स्टूडेंट्स, ये आपको Mains पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये न्यूज। मैं आपको हर एक न्यूज के अंदर ना, हर एक स्लाइड के अंदर जो Prelims और Mains पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो बता देता हूं। प्लीज उसको अंडरलाइन कर लिया कीजिए क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली बातें हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अब यहां पे लिखा हुआ है कि in Asia the ibex is distributed in the mountain habitat ranging in the elevations of, अगर हम लोग एशिया की बात करते हैं तो ये कहाँ कहाँ पे फैल रखी है, कि रेंज करती है कितनी हाइट्स पे ये मिल रही है आपको 500 मीटर से 600 700 metres in the countries like India, Kazakhstan, Tajikistan, Mongolia, Pakistan, southern Siberia and China. और कहां पे मिली आपको? चाइना में ये मिल गई। क्लियर है? ये आपको मैं बोल देता हूं, ये आपको प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से है, क्योंकि आप लोगों को स्टूडेंट्स पता होना चाहिए कि जो हम साइबेरियन इंडिक, सॉरी आइबेक्स की बात कर रहे हैं, जो एक डिस्टिंक्ट स्पीशी हो चुकी है, वो इंडिया को छोड़कर और कहां कहां पे ये मिल रही है। कजाकिस्तान में मिली, इंडिया में तो मिल ही रही है, तजाकिस्तान में, मंगोलिया में, Pakistan, southern Siberian and China में। मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूं ये वाले पेन से कि आप लोग इसको अंडरलाइन कर लीजिए अपने नोट्स में भी, तो प्लीज ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और स्टूडेंट्स एक और डाउट मैं कमेंट सेक्शन में देख रहा हूं कि आप सभी को ये वाले जो पीपीटीज आपके चल रहे हैं यहाँ पे और जो सेशन हर रोज का चल रहा है, ये आपको PDF फॉर्मेट में भी प्रोवाइड करवाया जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं। अब यहाँ पे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात कर लेते हैं। ये वही जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की हमने बात की है जिसने सर्वे करवाया है किसके ऊपर, यही Himalayan ibex as a distinct species. Clear? ये है क्या चीज, ये देखते हैं। कहते हैं zoological survey of India was established on, ये कब बना था? फर्स्ट ऑफ जुलाई 1965 में, सॉरी 1916 में, 1916 में ये बन गया था। It has its genesis in the establishment of the zoological section of Indian Museum at Calcutta in 1875। ये आप अंडरलाइन कर लीजिए, ये नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इतना भी आपको डिटेल में नहीं जाना पड़ेगा कि zoological section of the Indian Museum जो कैलकाटा के अंदर है वो कब था, 1875 में बना। हेडक्वार्टर्स इसके हमें कोलकाता में मिल रहे हैं। अब अब इसका फंक्शन क्या है, ये its functions under the ministry of environment, forest and the climate change. अभी ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आ गया, ये आ गया ministry of environment, forest and the climate change. अरे इन्हीं इन्होंने तो सर्वे बोला था क्योंकि हमने सबसे पहला पॉइंट अगर आपको याद हो तो ये लिखा नहीं था कि the national mission on the Himalayan studies, जो हिमालयन की स्टडीज के ऊपर हमने देखा वो किसने इंप्लीमेंट किया? Ministry of environment, forest and climate change. क्योंकि इसी मिनिस्ट्री के अंदर तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आ रहा है, इसी मिनिस्ट्री के अंदर जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया अपने क्या करता है, डेली बेसिस पे जो अपने उसके फंक्शंस को परफॉर्म करना होता है। क्लियर है <clears throat> स्टूडेंट्स? यहां तक किसी को कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएगा। आगे चलते हैं। अब अपनी दूसरी न्यूज आ रही है Punjab village and small town act. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस टू पेपर के लिए, जनरल स्टडीज टू पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब इसके अंदर क्या है, ये बोलते हैं कि this British era was launched, एक मिनट, हाँ, this British era was launched, sorry law was recently invoked. Concept को ध्यान से देखिएगा कि जो ब्रिटिश के जमाने में जो एक कानून बना था उसको लागू किया गया पंचकुला में, ठीक है ना, जो चंडीगढ़ यूटी के पास पड़ता है, हरियाणा के अंडर आता है। To curtail movements during lockdown. हुआ क्या था कि डिप्टी कमिश्नर ऑफ पंचकुला ने एक ऐसा कानून को पास किया जो ब्रिटिश एरा में कानून बना था कि जो विलेजेस के अंदर जो यंगस्टर्स हैं अब वो हर एक विलेज की एंट्री पे क्या करेंगे, पहरेदारी करेंगे ताकि कोई कोविड नाइनटीन सस्पेक्ट उनके विलेज के अंदर एंट्री ना ले ले। तो यहां पे लिखा है कि deputy commissioners commissioner of Panchkula has passed an order under the section 3 under the section 3 of this act has declared that all able body male inhabitants of the village be liable to be on the patrol duty both during the day and the night. ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है किसके लिए? प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि जो भारत के अंदर सेक्शन थ्री के अंदर जो कानून है वो ब्रिटिश लॉ वॉज रिसेंटली, वो किसके अंडर आ रहा था, वो कब बना था सर? वो ब्रिटिश साम्राज्य के टाइम पे बना था। क्लियर है? और वो क्यों बना था वो आपको पता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं स्टूडेंट्स। यहां पे लिखा है the aim of the patrol in the present case is to keep a watch on the people entering the village without a valid pass and to make sure villagers follow the social distancing. Obvious है ये कोविड नाइनटीन के अंडर ही हमने ये कानून को पास किया था। क्लियर? थर्ड पॉइंट देखते हैं स्टूडेंट्स, कहते हैं the law was first enacted in, ये इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से। आई एम डेडली श्योर ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं डेडली श्योर बोलता हूं इस कंसेप्ट के लिए। ये आपको इस तरीके से ही यूपीएससी क्वेश्चंस पूछता है कि ये सबसे पहले कानून कब बना था और भारत के अंदर कब लागू किया गया था। ये कंसेप्ट को याद रखना प्लीज।
कहते the law was first enacted in 1918, 1918 में ये आया था, in eastern Punjab to make provisions for the nightly patrol duty by inhabitants of the small villages and towns in case of emergency. Clear? The time period of the applicability of the order is up to the deputy commissioner. ये डिप्टी कमिश्नर के अंडर ही आ रहा है कि कितने टाइम पीरियड तक ये कानून को लागू करना है, and maximum time period is up to 1 year. मतलब अगर एक बार उन्होंने लागू कर दिया ना और टाइम पीरियड ना बताया तो ये लगा लो कि एक साल तक वो वैलिड रह सकता है। क्लियर है? अब नेक्स्ट पॉइंट बोलते हैं, the deputy commissioner shall have power to alter the number of persons required. अब ये नहीं है कि वहां पे एक्स नंबर ऑफ पर्सन्स ने ड्यूटी देनी ही देनी है, वो डिपेंड करता है डिप्टी कमिश्नर्स के ऊपर कि उन्होंने कितने पर्सन्स की ड्यूटी लगानी है for the patrol and the method of their selections and shall inform the village panchayat of his decision. Clear है? नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स, थर्ड पॉइंट क्या बोलता है, those who do not follow the provisions will be liable under, अगर ये प्रोविजंस को फॉलो ना किया गया तो सेक्शन 9 एंड सेक्शन 11 के accordingly, which means they may have to pay a fine imposed by the village panchayat और fine imposed by the deputy commissioner. तो उनको फाइन भी, पेनल्टी भी पे करनी पड़ सकती है और वो लगभग 100 रुपीज के आसपास रहती है आपकी। क्लियर है? तो स्टूडेंट्स इतने न्यूज में अभी तक का कोई डाउट रहता है तो प्लीज बताइएगा। आगे चलते हैं, एंटी स्मॉग गन इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये, ये आपको एनवायरनमेंट के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एनवायरनमेंट के बेसिस पे आपको काफी इंपॉर्टेंट देखने वाली है ये न्यूज, एंटी स्मॉग गन, और ये आपकी जनरल स्टडीज 3 पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, जनरल स्टडीज 3 पेपर के लिए। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं ये न्यूज के ऊपर। यहां पे पहला पॉइंट आता है, the Supreme Court had said that anti smog gun should be mandatory. Supreme Court ने बोल दिया एंटी स्मॉग गन को मैंडेटरी करना है। मैं आपको एक आसान सी भाषा में बोल देता हूं, ये आप डायग्राम में देख रहे हो, this is my anti smog gun. एक minute, this are anti smog gun. होता क्या है, यहाँ पे गन लगाई जाती है और उसके पीछे वाटर टैंक यूज किया जाता है और ये गन छोटे छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स हवा में गिरती है in the form of smog. तो इससे क्या होता है, जो आपका पॉल्यूशन लेवल है ना वो कम होना शुरू हो जाता है। तो हमने ये कंसेप्ट यूज किया एंटी स्मॉग गन का दिल्ली के अंदर। क्लियर है? ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया मैंडेटरी है, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था ये प्रोजेक्ट मैंडेटरी रहेगा, that require environment clearance from the state और the centre and have a built up area of over 20,000 square meters का। Clear? As per this, 47 large projects in, De- in Delhi had to have these guns installed. यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज बताएं।
आगे चलते हैं। ये बोलते हैं कि anti smog gun is a device that spray, ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये कंसेप्ट है क्या चीज स्टूडेंट्स, ये आपका Mains पॉइंट ऑफ व्यू से लगा लो, प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से लगा लो, इवन अगर आप लोग इंटरव्यू के टाइम पे भी ऐसे पूछ सकते हैं कि एंटी की एनवायरनमेंट को लेकर, एनवायरनमेंट को लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या जजमेंट्स आती हैं, दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स को पुटअप किया कि एनवायरनमेंट कम हो जाए, ठीक है ना। तो anti smog gun is a device, वो एक ऐसा डिवाइस है दैट स्प्रे नेबुलाइज्ड वाटर, बहुत छोटे छोटे बारीक water droplets into the atmosphere to reduce the air pollution. Clear students? Third point देखते हैं, कहते हैं it can spray a water size up to height of 50 metres, 50 metre तक की हाइट तक ये स्प्रे किया जाएगा। And the result were positive as they spray it like rain and settle dust particles also. कितना रहेगा ये? 2.5 तक का। ये मीटर्स के अकॉर्डिंग हमने देखा, ये लेवल्स के अकॉर्डिंग हमने इस चीज को पढ़ा है, ठीक है। अगर मैं थोड़ा सा और डिस्कस करूं ना इसके अंदर डिटेल में, ये है क्या चीज, कहते the authorities, the authorities would have to prepare, इसको प्लीज अंडरलाइन कर लेना, ये एड ऑन डाटा मैं लिखवा रहा हूं आप लोगों को, have to prepare a polluter pays policy. Concept देखिएगा, एक मिनट मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, मैंने आपको यही पॉलिसी बतानी है। कौन सी पॉलिसी है स्टूडेंट्स ये? ये है आपकी पॉल्यूटर्स पे पॉलिसी आपकी आती है और ये अथॉरिटीज ने बनाई है to cover the cost of, to cover the cost of installation of the anti smog gun at these sites. जो भी एंटी स्मॉग गन की इंस्टॉलेशन में खर्चा आएगा वो हम लोग पॉल्यूटर पे पॉलिसी के तहत ही लेंगे। अब स्टूडेंट्स पॉल्यूटर्स पे पॉलिसी है क्या चीज, मैं आपको बोल देता हूं वर्बली, सुन लीजिए, धीरे धीरे बोलूंगा। कहते पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल का मतलब क्या रहता है, वो ऑर्गेनाइजेशन या वो इंडस्ट्री या वो लोग जो इस पॉल्यूशन को प्रोड्यूस कर रहे हैं should bear the cost of managing it. वो ही लोग ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में जो खर्चा आएगा वो पे करेंगे to prevent damage to human health और द एनवायरमेंट। क्लियर है? चलें आगे।
Delhi has been grappling with hazardous level of pollution size late sorry since late October with air quality dipping to severe category a few times. अभी आप देखते हैं ना कि एयर क्वालिटी इंडेक्स आता है जो AQI, तो वो दिल्ली के अंदर बहुत ही ज़्यादा सीवियर हो चुका है। कहते हैं air pollution and the resulting smog is an outcome of three inputs. Local emission of the pollutants, बिल्कुल ठीक है। Emission transport from other states and the regions, बिल्कुल ठीक है, जो नेबरिंग इसके स्टेट्स रहते हैं ना, and meteorological factors like wind speed and temperature. Clear है? चलें आगे, नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग। अब अगर बात करें 1930s ग्रेट डिप्रेशन की, मैं आपको ये वाला न्यूज़ समझाता हूं, उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोगों के लिए। ये एक तो GS3 के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। <clears throat> अब मैं यहाँ पे स्टूडेंट्स आपसे एक बात शेयर करना चाहूंगा कि ये न्यूज़ आई क्यों। 1930 के दशक में ऐसा ही बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली डिप्रेशन हुआ था जैसा कि अब हुआ है ड्यू टू द कोविड 19। तो कोविड 19 के कारण जो इकोनॉमिक क्राइसिस आए ना, तो हमने ये इकोनॉमी को 1930 के दशक के क्राइसिस से जोड़कर देखा तो हूबहू बिल्कुल सेम निकला था हमारे पास। ठीक है, <clears throat> चलें पहला पॉइंट बोलते हैं स्टूडेंट्स की कोविड 19 pandemic severely affected the global economy. <clears throat> अभी हमने डिस्कस किया कि ग्लोबल इकोनॉमी को बहुत ही ज्यादा इसने इफेक्ट किया। Some experts have begun comparing the current crisis with the Great Depression, the devastating economic decline of the 1930s। जो अभी हमने डिस्कस किया ना कि जो आज का जो <clears throat> इकोनॉमिक क्राइसिस है, क्यों ना उसको 1930 के दशक के इकोनॉमिक क्राइसिस से जोड़कर देखा जाए या कंपैरिजन किया जाए। ये बोलते हैं सेकंड पॉइंट में, the Great Depression was a major economic crisis that began in the United States. ये यूएसए के अंदर आया था, उन, आया था 1929 में and went to have a world wide, तो ये पूरे वर्ल्ड वाइड में फैल गया था अंटिल 1939 तक। क्लियर है? स्टार्ट कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1929 को, a day that is referred as a Black Thursday. तो यूएसए के अंदर हम ये ब्लैक थर्सडे के रूप में जानते हैं। When a monumental crash occurred at the New York Stock Exchange, New York Stock Exchange में जब क्रैश आया था, कितना? 25% का, बहुत ज्यादा था। कब आया था? 24 ऑफ अक्टूबर 1929 में। तब हम लोग उस डे को एज अ ब्लैक थर्सडे के रूप में जानते हैं। क्लियर? ये क्या बोलते हैं कि in the United States prices and the real output fell dramatically, industrial production fell by, concept देखिए आप लोग, जो इंडस्ट्रीज की प्रोडक्शन है वो 47% डिक्लाइन कर गई थी, तो अनएम्प्लॉयमेंट तो पीक पर चला गया होगा।
The wholesale prices index by the 33% और जीडीपी कितना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितना गिर गया था, 30% का। क्लियर? ये आपको Mains के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हम लोग ना कोई भी चीज लिखते हैं ना तो उसको पास्ट में क्या हुआ था, जो कहने का मतलब है जो करंट चला, क्या वो पास्ट में भी हुआ, तो आप लोग ये वाले कंसेप्ट को लिख सकते हो एक दो लाइनों में कि जो 1930 में एक डिप्रेशन आया था जिसको हम ग्रेट डिप्रेशन बोलते हैं, उस टाइम पे भी 47% इंडस्ट्रीज की प्रोडक्शन कम हो गई थी, होलसेल प्राइसेस इंडेक्स डिप कर गए थे 33%, इवन जीडीपी भी 30% गिरी थी आपकी। क्लियर है? आगे चलते हैं। ये बोलते थे havoc caused in the US separate to other countries mainly due to gold standards. ये कंसेप्ट है कि अगर यूएसए के अंदर स्टॉक एक्सचेंज में, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में अगर क्राइसिस आए थे, क्रैश हुआ था, तो अदर कंट्रीज में भी डिपेंडेंसी थी। क्यों? गोल्ड स्टैंडर्ड्स के कारण, which linked most of the world's currency by the fixed exchange rate. Concept ये, ये नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से स्टूडेंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में अगर क्राइसिस आ गए थे तो अदर कंट्रीज में कैसे फैला, ये कोई वायरस तो नहीं है ना। ये बोल रहे हैं कि गोल्ड स्टैंडर्ड्स में क्या हो गया था कि गोल्ड में क्या हो गया, फॉल आ गया, उसके प्राइसेस में बहुत ही ज्यादा कमी देखने को मिली। इसी कारण अदर कंट्रीज में भी हमें क्राइसिस देखने को मिल गए थे, क्योंकि बाकी कंट्रीज के जो एक्सचेंज रेट है वो डिपेंड करता है गोल्ड के ऊपर। ठीक है, आगे चलते हैं। कहते हैं in almost every country of the world there was a massive jobless deflation and a drastic contraction. Clear है? Unemployment in USA from 3.2% to 24.9%. Concept देखिए, 3.2 से 24.9% तक की उछाल देखने को मिला था अनएम्प्लॉयमेंट में यूएसए में। और कौन से ईयर में? 1929 से 1933 तक। इन द यूके, अब मैं इंग्लैंड की बात कर लूं, इट रोजेस फ्रॉम 7.2% से 15.4%, कौन से ईयर में? 1929 से 1932 में। ये कंपैरिजन बताया यूएसए में कितना था इन सालों में और यूके में कितना आया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं स्टूडेंट्स। कहते हैं due to global crisis there was a drastic fall in agriculture prices, mainstay of India's economy. Concept देखिएगा, एग्रीकल्चर के ऊपर ही तो भारत की इकोनॉमी थी उस टाइम की, दशक की बात कर रहा हूं 1930s की। And a severe credit contraction occurred as colonial policy makers refused to devalue the rupee. Important है।
Mains पर्सपेक्टिव से इंडिया का रोल कैसा था, इंडिया के अंदर कैसे क्राइसिस देखने को मिले, ब्रिटिशर्स का कैसा रोल था, क्लियर। सबसे इंपॉर्टेंट ये रहा पॉइंट आप लोगों के लिए, कहते the effect of the depression, जो जो डिप्रेशन हुआ, क्राइसिस आए, उसके क्या इफेक्ट्स आए, बिकम विजिबल, वो देखने को मिले अराउंड द हार्वेस्ट सेशन, जब हार्वेस्टिंग की जाती है भारत के अंदर 1930 में। सून आफ्टर तभी तो Mahatma Gandhi ji launched civil disobedience movement in April the same year. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कि 1930 के क्राइसिस के कारण जो भारत में हार्वेस्टिंग हो रही थी, तभी महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट किया था अप्रैल के अंदर। क्लियर है? आगे चलते हैं। There was no rent campaign in many parts of the country and the radical Kisan Sabha were started in Bihar and Eastern UP. तो स्टूडेंट्स यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज बताएं। ओके, मैं आपको यहां पे कुछ डाटा एड ऑन करवाना चाहूंगा। अब देखिए, कहते कोविड नाइनटीन आया, हमने जिसके कारण ये न्यूज पढ़ ली, कहते COVID nineteen could lead to the highest unemployment. Concept को ध्यान से देखना, हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट किया किसने? सर कोविड नाइनटीन ने कर दिया था सिंस द ग्रेट डिप्रेशन. तो स्टूडेंट्स कहने का मतलब ये है कि अब तक का कोविड नाइनटीन ने लीड किया ये हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट को तब से ग्रेट डिप्रेशन से अब तक, मतलब उस टाइम से ग्रेट डिप्रेशन आ चुका था, अब आया, क्यों आया? Due to the COVID nineteen. Clear है? अब अगर बात करें, एक मिनट, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलते हैं, जो आईएमएफ है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स की IMF states that negative global growth. क्या हुआ, इन्होंने क्या बताया, नेगेटिव ग्लोबल ग्रोथ हुई है। सो फॉर दिस ईयर, इस साल के अंदर कुड ट्रिगर अ रिसेशन, तो जिसके कारण हमें क्या देखने को मिला, रिसेशन देखने को मिल चुका है, at least as bad as during. तो इन्होंने 2007 से 2008 वाले रिसेशन को कंपैरिजन कर लिया, तब भी हमें क्या देखने को मिला था, ग्लोबल फाइनेंशियल, और क्या देखने को मिला था, क्राइसिस। क्लियर है? ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स ने बताया। अगर आज की बात करें, एक मिनट मैं यहां पे क्लियर कर रहा हूं, प्लीज इसको नोट डाउन कर लेना आप लोग।
अगर आज की बात करें इकोनॉमिक इंपैक्ट की, कि इकोनॉमिक इंपैक्ट कोविड 19 के कारण क्या हुआ कि वन फोर्थ हो गया। One fourth of the labour force in the industries country was unable to find the work, कि एक चौथाई क्या है ये जो लेबर फोर्स है आपकी और इंडस्ट्रियल कंट्रीज के अंदर जो रहती है, अब उनको काम नहीं मिल रहा। अगर मैं बात करूं पॉलिटिकली कि पॉलिटिकली क्या इफेक्ट पड़ा कोविड 19 के आने से, क्राइसिस आने से, depression affect politics by shaking the confidence in unfettered capitalism, unaffected capitalism में। क्लियर? अब अगर बात करें ट्रेड की, तो ट्रेड तो आपका रुक ही गया था ना, लॉकडाउन हो गया पूरे कंट्रीज के अंदर, पूरे ग्लोब के अंदर इंटरनेशनल ट्रेवलिंग बैन हो गई थी, तो वो ट्रेड तो इफेक्ट करेगा ही। कहते as countries economy worsened they erected trade barriers to protect the local industries. जो लोकल इंडस्ट्री थी वो तो बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुई है यहाँ पे। क्लियर है? अगर आ-, आगे चलें एक मिनट, लास्ट पॉइंट भी देख लेते हैं। यहां पे बोला गया एक पॉलिसी मेकिंग के ऊपर क्या इफेक्ट आया। पॉलिसी मेकिंग के ऊपर कहते it had a profound impact on institutions and policy making globally and lead to the gold standards being abandoned. Clear है क्या हुआ? गोल्ड स्टैंडर्ड्स बीइंग अबंडन्ड। तो पॉलिसी मेकिंग के ऊपर, मेकर्स के ऊपर भी काफी हद तक हमें इसका इंपैक्ट देखने को मिला। क्लियर है यहां तक? चलें, बस आप लोग ये सेशंस के अंदर ना, ये स्लाइड के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका ये रहेगा, इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट रहेगा। और आपका most very important, very very important point है Mains पर्सपेक्टिव से, मैं बात कर रहा हूं Mains पर्सपेक्टिव से आपका ये वाला पॉइंट तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वाले आपके points prelim point of view से इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स प्लीज इसको नोट डाउन करके रखिएगा आपको, ठीक है। लास्ट पॉइंट देख लेते हैं। कहते हैं there were no rent campaign in many countries, in sorry in many parts of the countries and the radical Kisan Sabha was stated in Bihar and the eastern UP. Clear है? चलें आगे नेक्स्ट न्यूज पे देखते हैं। ऑपरेशन संजीवनी कंसेप्ट देख लेना। भारत ने, आपके इंडिया ने कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशंस को जो ट्रांसपोर्ट किया है, हमने उसको बोल दिया ऑपरेशन संजीवनी, और ये जनरल स्टडीज टू के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली न्यूज आपकी। क्लियर है? ये है क्या चीज पढ़ते हैं। कहते हैं India supplied 6.2 tons of essential medicine to Maldives हमने जो अपना नेबर है ना मालदीव, उसको 6.2 एसेंशियल मेडिसिन हमने ट्रांसपोर्ट की है अंडर द ऑपरेशन संजीवनी। वो कब चलाया गया? As assistance in the fight against COVID 19। Clear? ये इंपॉर्टेंट है प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से। वो पूछते हैं कि ऑपरेशन संजीवनी स्टूडेंट्स किसके अंडर आ रहा है, कि ये सॉरी ऑपरेशन संजीवनी के अंडर भारत ने क्या रोल प्ले किया कि 6.2 टन्स की जो मेडिसिन हैं वो मालदीव्स को हमने ट्रांसफर की हैं, और कैसे ट्रांसफर की? With the help of <clears throat> Hercules C one thirty J thirty aircraft of Indian air force. ठीक है, the medicine includes influenza vaccination. Concept याद रखना, कौन सी वैक्सीनेशन हमने भेजी है, मैं इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, मैं इस चीज को इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, याद रखना। हमने एक तो इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन भेजी, और कौन सी भेजी? एंटीवायरल ड्रग्स, एंटीवायरल ड्रग्स जिसके अंदर हमने भेजी लोपिनावीर एंड रिटोनावीर। कंसेप्ट देखिए स्टूडेंट्स, लोपिनावीर एंड रिटोनावीर। मैं अब इसके बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल देता हूं, एक मिनट। लोपिनावीर एंड रिटोनावीर ये एंटीवायरल ड्रग्स हैं। कंसेप्ट देखिए, कहते the ministry has recommended the use of these combination of lopinavir and ritonavir. एक मिनिस्ट्री, मिनिस्ट्री ने इसको रिकमेंडेशन दिया था, भारत की मिनिस्ट्री ने इसको रिकमेंड किया है कि ये दोनों ड्रग्स के कॉम्बिनेशन को हमने यूज करना है under the brand name of, under the brand name of Kaletra. मैं इसको थोड़ा सा क्लियर करके लिख देता हूं, एक minute. Under the brand name of Kaletra, ये अंडरलाइन कर लीजिए, for the purpose of infected persons of COVID nineteen, कि जो कोविड नाइनटीन इफेक्टेड पर्सन्स हैं हम लोग वहां पे ये ड्रग को यूज कर सकें under the brand name of Kaletra, recommended by the ministry of India. Clear? Even हम लोग ये ड्रग्स को, ये दोनों ड्रग्स के कॉम्बिनेशन को हम लोग यूज करते हैं एच आई वी ट्रीटमेंट के अंदर, ह्यूमन इम्यूनो क्या रहता है, डेफिशिएंसी वायरस। क्लियर है? ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी के लिए। क्लियर है?
अगर बात करें ये ड्रग्स को यूज करने की जो रिकमेंडेशन आती है कोविड नाइनटीन के टाइम पे, ये हमने मिनिस्ट्री से तो रिकमेंडेशन करवा लिया था, बट मिनिस्ट्री को रिकमेंड भी किसी ने तो किया होगा ना। वो कौन-कौन थे? वो है AIIMS number one, All India Institute of Medical Sciences, NCDC ने कर दिया। एक तो कर दिया एम्स ने, फिर कर दिया आपकी एनसीडीसी ने। NCDC stands for the National Centre for the Disease Control, National Centre for the Disease Control. अच्छा, और थर्ड वन कौन है? World Health Organization, WHO। Clear है? भारत के अंदर ये कलेत्रा ब्रांड नेम के अंदर बिक रही थी। ये दो क्या है? ये आपके एंटीवायरल ड्रग्स के कॉम्बिनेशन है। <clears throat> अच्छा, आगे चलते हैं। Among others as well as consumable such as the catheters, nebulizers. Nebulizers क्या होते हैं? जो हम लोग नेबुलाइजर जो बोलते हैं ना कि स्टीम लेना, वो कंसेप्ट होता है। Nebulizers, urine bags and infant feeding tubes. Clear? Lopinavir and ritonavir have been used to treat patients with the COVID-19 in some countries. अभी हमने डिस्कस किया, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट है स्टूडेंट्स कि इन मार्च इंडिया के अंदर also dispatch a 14 member army medical team to Maldives. Most important point है Mains पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अंदर आप लोग इंटरनेशनल रिलेशंस देख पा रहे हो कि 14 member army medical team to Maldives to set up a viral testing lab and there and gifted 5.5 tons of essential medicines. Clear students यहां तक? आगे चलते हैं। ये बोलते हैं इंडियाज असिस्टेंस। इससे पहले भी इंडिया ने क्या-क्या रोल प्ले किए हैं। 1988 की बात करें तो अंडर ऑपरेशन कैक्टस, ऑपरेशन का नाम भी याद रखेगा कैक्टस, इंपॉर्टेंट ये वाला पॉइंट आपके लिए। The Indian Armed Forces have helped the government of Maldives in neutralization of the coup attempt. जब अटेम्प्ट किया गया था काउप के द्वारा, क्लियर। 2004 में India has helped Maldives after the tsunami, after the जो सुनामी आई थी। 2014 में under the operation Neer, operation concept याद रखिए Neer, India supply drinking water to the Maldives to deal with the drinking water crisis. ये आपके सामने है जो इंडिया ने ड्रिंकिंग वाटर बॉटल्स को ट्रांसमिट किया था from India to Maldives under the operation Neer 2014 के साल में, दशक ईयर में, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखते हैं स्टूडेंट्स, कहते हैं the two advanced light helicopters given by the India to Maldivian armed forces have been used in saving Maldivian lives. Clear है यहां तक? चलें आगे। ओके, अब देखते हैं, कहते हैं हिस्ट्री, हिस्ट्री के अंदर क्या रह रहा है कि India and Maldives share ethnic, Linguistic, cultural, regional, religious and the commercial links, India was among the first to recognize Maldives after its independence. ये प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाली न्यूज है आपकी। कंसेप्ट को याद रखना स्टूडेंट्स कि Bharat among the first to recognize Maldives after its independence in 1965 and later established its mission at Male in 1972. अगर डिफेंस की बात करें दोनों देशों के अंदर कि India provide the largest number of training opportunities for the Maldives National Defence Forces. India ने मालदीव्स के नेशनल डिफेंस फोर्सेस को प्रोवाइड की थी training. Clear? Meeting around 70% of the defence training requirements. 70% तो सिर्फ भारत जो ट्रेनिंग रिक्वायरमेंट्स रहती हैं वो सिर्फ भारत आपका 70% पूरी कर रहा है मालदीव्स की। अगर आगे चले स्टूडेंट्स डिजास्टर्स मैनेजमेंट की, तो government of India has provided large scale assistance to Maldives in aftermath of 2004 Indian Ocean tsunamis and during 2014 Male water crisis. ये अभी हमने पढ़ा है, वाटर क्राइसिस तो ऑपरेशन नीर के अंडर किया था, ठीक है ना, ये वाला ऑपरेशन नीर 2014 में। आगे चलते हैं, ये क्या बोल रहे हैं स्टूडेंट्स, आगे कंसेप्ट देखते हैं। कहते हैं trade and tourism, India is Maldives fourth largest trade partner after United Arab Emirates, China and Singapore. In 2018, India was the fifth largest source of tourist arrivals in the Maldives. Clear? Important है ये वाला भी आपके लिए। तो स्टूडेंट्स यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। चलें आगे, नेक्स्ट न्यूज आती है मनरेगा वर्क्स। ये क्या चीज है? याद रखिए कोविड नाइनटीन के बाद ना मनरेगा वर्क में बहुत ज्यादा क्या आ रहा है कि ये काम को और भी ज्यादा बढ़ाया जाए, इंक्रीज किया जाए। देखें, एक तो ये याद रखेगा, ये न्यूज आपकी जनरल स्टडीज पेपर नंबर 3 के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। चलें आगे, कहते हैं the demand for the work by the households under the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act programme surged to a 9 year high. 9 साल से भी ज्यादा, दस, नौ साल, पिछले 9 साल से इस बार बहुत ज्यादा हाई हुआ है। कब? 2019 से 20 तक, क्योंकि यहां पे कोविड नाइनटीन के कारण क्या था, लॉकडाउन हो गया था, तो जो घर बैठे हुए थे under the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, ठीक।
चलते हैं आगे, कहते हैं more individuals to worked under MNREGA in 2019 से 20 तक कितना हुआ, with 7.86 crore employed at various sites across the country. This is the highest since 2012 से 13। ये सबसे ज्यादा हाईएस्ट गया था when 7.97 crore individuals work under this program. Clear है आपको? हालांकि इतना भी ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है कि कितने नंबर ऑफ वर्कर्स ने एम्प्लॉयड किया था under the MNREGA scheme. Clear है ना? बस आपको ये पहला पॉइंट पता होना चाहिए कि कब से कब तक हमें हाईएस्ट देखने को मिला नंबर। आगे आता है थर्ड पॉइंट स्टूडेंट्स कि the gram panchayats not recording any MNREGA expenditure has also declined. This shows that more and more panchayats are using MNREGAs to provide unskilled work to the unemployed. Clear है? ये आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट बोल सकता हूं क्योंकि यहां पे ग्राम पंचायत का भी क्या रोल रहा इन द मनरेगास, ठीक है ना। आगे नेक्स्ट देखते हैं, कहते हैं these new MNREGA figures coincide with the sharp fall in GDP growth rate to 5.9% कितना डिक्लाइन आया था कब, 2019 से 20। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन था ना, the lowest in a decade. Decade की बात कर ली, दशक की बात हो गई है, ठीक है ना। चले आगे फ्रेंड्स, हर बार मैं आप लोगों को यही अनाउंसमेंट करता रहता हूं बीच में, देखिए कोई भी न्यूज के अंदर किसी को भी प्रॉब्लम रहते हैं ना तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। हालांकि मैं हर एक न्यूज को मैं आपको काफी आसान भाषा में डिस्कस करवाता रहूंगा इसी तरीके से। क्लियर है? आगे चलते हैं, कहते हैं the data also showed that twenty six sorry two sixty three point seventy three crore persons per day के अकॉर्डिंग वर जनरेटेड ड्यूरिंग 2019 से 20, slightly lower than the 267.96 crores in 2018 से 19, but significantly higher than the total person days generated during each financial year. वो कौन सा है? 12 से 13 साल का और 17 से 18 के बीच में, इन दोनों टाइम पीरियड्स के बीच में। क्लियर? आगे चलते हैं, कहते ड्यूरिंग 2019 से 20 centre release 72,162.13 crores for the MNREGA, the highest ever amount and substantially higher than the 62,125.07 crores released in 2018 से 19। तो ये आपको नॉलेज के लिए पता होना चाहिए।
हम लोग आगे मूव कर सकते हैं क्या अपनी नेक्स्ट पिक कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act कब आया था? 2005 के अंदर के तहत इसके अंदर क्या क्या है इंपॉर्टेंट रहेगा। अब मैं बोल देता हूं, ये स्लाइड आपके लिए पूरी इंपॉर्टेंट है, नॉलेज के लिए लगा लो, प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से लगा सकते हो <clears throat> क्योंकि कभी कभी कई बार ये Prelims में पूछ सकते हैं, क्योंकि कोविड नाइनटीन के कारण इकोनॉमी बहुत डाउन हो गई थी। जो बिलो पावर्टी लाइन वाले हैं तो उन लोगों के लिए, उस पॉपुलेशन के लिए गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स को कवर अप किया या स्टेप्स को उठाया गया, वो मनरेगा के अंडर आता है। और मनरेगा के बारे में आप लोग एक दो लाइनें वहां पे लिख सकते हो। तो यहां पे लिखते हैं the aim sorry the act aims at, तो जो ये कानून है ये इसका क्या एम है, at enhancing the livelihood security of the people in the rural areas. Rural areas के अंदर जो पीपल है उसको सिक्योरिटी होनी चाहिए, किसके लिए, एक जीवन जीने के लिए, by guaranteeing hundred days of wage employment, सौ दिनों के लिए उसको तनख्वाह मिलेगी, वेजेस मिलेंगी, employment in a financial year to a rural households whose adult members at least 18 year of ago, 18 साल से ऊपर हो, volunteer to do unskilled work. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, कहते हैं the central government bears the full cost of unskilled labour, unskilled labour है, and 75% of the cost of material. Next क्या आता है, कहते हैं it is a demand driven social security and labour law that aims to enforce the right to work. Clear है? नेक्स्ट आता है ये the ministry of rural development government of India is associations with the state government. Important, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखिएगा। कौन सी ministry, the ministry of rural development, government of India is associations with the state government and monitor the implementation of the scheme. तो पता होना चाहिए कि इसको कौन विजिलेट कर रहा है सर, इसको कौन क्या कर रहा है, नेविगेशन कर रहा है, कौन देख रेख कर रहा है कि इतना काम हो चुका और इतना काम पेंडिंग है हमारा। तो ये वाले न्यूज में कोई डाउट है तो प्लीज बताएं। क्लियर है? तो फ्रेंड्स मैं आज का सेशन भी यहीं तक स्टॉप करता हूं। किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। क्लियर है?
तो हम इसी तरीके से हम मार्च का भी कवर अप कर रहे हैं ना, मार्च 2020 का, तो और भी जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी मैं उसको भी आपके सामने शेयर करता जाऊंगा। क्लियर है? इसी तरीके से मार्च के बाद हम लोग अपने अप्रैल को मूव कर लेंगे, देन हम लोग अप्रैल के बाद हम लोग जो भी अपने मंथ्स आते जाएंगे उसको कवर अप करते जाएंगे। क्लियर है? और एक बात याद रखिएगा, ये जो भी आपको सेशंस चल रहे हैं इसकी PDF आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। इवन जो भी हम लोग सेशंस के अंदर हर एक स्लाइड में न्यूज़ देख रहे हैं, मैं आपको वहां पे Prelims और Mains पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बता रहा हूं ना, उसको प्लीज अंडरलाइन कर लिया कीजिए। क्लियर है? और जो कोई डाउट रहता है कोई न्यूज़ के रिगार्डिंग, तो प्लीज वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे बता सकते हैं। क्लियर है? तो मैं यहां तक अपना सेशन रोक रहा हूं और मैं होप करूंगा आपको ये वाला सेशन भी मेरा काफी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज इसको रेट कीजिए और व्यू कीजिए। Thank you friends.